हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज हम 5 minute political science में एक नया टॉपिक करेंगे। आज हम जानेंगे socialism के बारे में कि socialism क्या होता है, इसका ओरिजिनेशन कैसे हुआ, मतलब कि उद्भव कैसे हुआ, इसकी विशेषताएँ क्या क्या है, socialism का मतलब क्या होता है, ठीक है, कितने तरीके का socialism होता है, ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। तो देखिए socialism जो होता है इसमें क्या होता है, इसमें जितने भी मीन्स ऑफ production होते हैं, मतलब कि उत्पादन के साधन होते हैं, उन पर पब्लिक ओनरशिप होती है, मतलब कि समाज के लोगों का अधिकार होता है, ठीक है। कुछ मुट्ठी भर लोगों का उस पर कब्जा नहीं होता, नियंत्रण नहीं होता, बल्कि जो समाज में रह रहे लोग हैं उनका उस पर नियंत्रण होता है, ठीक है। तो socialism एक इकोनॉमिक या political system है जिसमें जो मीन्स ऑफ production है उस पर पब्लिक ओनरशिप होती है, ठीक है। Socialism एक तरीका है जिससे सोसाइटी को अच्छे से ऑर्गेनाइज किया जा सकता है। इसमें क्या होता है, जितने भी मीन्स ऑफ production हैं वो लोगों के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं एंड लोगों का ही उस पर स्वामित्व होता है, अधिकार होता है, ठीक है। Socialism जो है इसकी पहचान क्या है, वो कंट्रीज़ जहाँ पर socialism होता है वहाँ पर सोशल इक्वालिटी होती है, वर्कर्स को राइट्स एंड के अधिकार दिए जाते हैं एंड एक स्ट्रॉन्ग public sector वहाँ पर होता है। ओरिजिन की बात करें तो इसका ओरिजिन 19th century में माना जाता है। ये माना जाता है कि 19वीं शताब्दी में पहली बार सोशलिस्ट आइडिया एमर्ज हुआ था। उस टाइम पर क्या हुआ, Industrial Revolution हुआ, क्योंकि उस टाइम पर जो वर्कर्स थे उनकी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा बेकार थी, बहुत ज़्यादा ख़राब कंडीशन में वो काम करते थे, दस दस बारह बारह घंटे वो काम करते थे, ठीक है, बल्कि उससे भी ज़्यादा। एंड उनको तनख्वाह यानी कि सैलरी बहुत कम मिलती थी। तो उस टाइम पर बहुत सारे फिलोसोफर्स हुए, बहुत सारे रेवोल्यूशनिस्ट हुए, जैसे Karl Marx, Friedrich Engels, ठीक है। उन्होंने आर्ग्यूमेंट किया कि जो working class है, मतलब कि जो कामकाजी लोग हैं, जो काम कर रहे हैं, उन पर जो शोषण है वो कम होना चाहिए, ठीक है, एंड उनके लिए रोज़गार की अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो जानवरों की तरह, जानवरों से बुरा उनके साथ बर्ताव किया जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। उनको भी आराम करने का टाइम मिलना चाहिए क्योंकि बारह घंटे काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो उस टाइम पर उन्होंने ये चीज़ भी बोली कि जो working class है वो इतनी बड़ी संख्या में है कि वो चाहे तो जो कैपिटलिस्ट हैं उनको ओवरथ्रो कर सकते हैं चुटकियों में एंड एक socialist society का निर्माण कर सकते हैं। तो socialism का आइडिया सबसे पहले इसी दौरान आया था, ठीक है। फिर socialist movement start हुआ। socialist movement के दौरान दो camps में लोग डिवाइड हो गए, reformist socialism and revolutionary socialism. जो रिफॉर्मिस्ट सोशलिस्ट थे वो मानते थे कि जो कैपिटलिज्म है, मतलब कि जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है उसको ही धीरे धीरे उसमें कुछ बदलाव करके socialism में बदल दिया जाए। मतलब कि वो मानते थे कि जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है, मतलब कि जो कैपिटलिज्म वाला सिस्टम है वो भी रहना चाहिए, उसमें धीरे धीरे कुछ बदलाव होना चाहिए एंड उसको कन्वर्ट कर देना चाहिए socialism में।
जबकि जो रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट थे वो मानते थे कि अगर हमको socialism अचीव करना है तो हमको कैपिटलिज्म को पूरी तरीके से ओवरथ्रो करना होगा, मतलब कि कैपिटलिज्म को पूरी तरीके से उखाड़ फेंकना होगा। तो ये डिफरेंस था, ठीक है। जो रिफॉर्मिस्ट थे वो मानते थे कि कैपिटलिज्म में ही थोड़ा बहुत रिफॉर्मेशन करके socialism में उसको कन्वर्ट कर दिया जाए, जबकि जो रेवोल्यूशनरी थे वो मानते थे कि पूरी तरीके से कैपिटलिज्म को उखाड़ फेंका जाए, ठीक है, एंड then socialism की स्थापना हो। चलिए अब देख लेते हैं टाइप ऑफ socialism. Socialism कई तरीके के होते हैं, जैसे डेमोक्रेटिक socialism, जिसमें एक ऐसे socialist society की अवधारणा लाई जाती है जो कि डेमोक्रेटिकली चलाई जाए, जिसमें डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो। अब सेकंड जो था वो था मार्क्सिस्ट socialism, जिसमें कहा गया था कि जितने भी मीन्स ऑफ production हैं उन पर पब्लिक ownership होनी चाहिए एंड उनका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कुछ ही चुनिंदा लोगों के हाथ में सारे रिसोर्सेज हों, मतलब कि जो संसाधन है उनका तर्क संगत तरीके से आवंटन होना चाहिए, सभी लोगों के बीच में इक्वली उनको बांटा जाना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा यूटोपियन socialism जो था, इसमें कहा गया था कि जो socialist society है उसको socialist आइडिया के थ्रू ही रन करना चाहिए। चलिए अब socialism के Advantage यानी कि फ़ायदे जान लेते हैं कि socialism के क्या क्या फ़ायदे हैं। तो socialism के कई फ़ायदे हैं, जैसे socialism से economic equality आती है, ठीक है, मतलब कि जो समाज है उसमें आर्थिक समानता बढ़ती है, ठीक है। मतलब इससे क्या होता है, इवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ होता है, मतलब कि जो वेल्थ है वो समाज के सभी लोगों के बीच में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो पाती है, ठीक है। दूसरा फ़ायदा इसका ये है कि इससे social and economic security achieve करने में ज़्यादा आसानी होती है, ठीक है। एंड जो socialist society है इसमें जो गवर्नमेंट होती है वो बेसिक लेवल ऑफ इनकम को निर्धारित करे करती है कि हर व्यक्ति की इतनी बेसिक लेवल ऑफ इनकम होगी जो कि हर व्यक्ति कमाएगा। इसके अलावा free health care and education भी प्रोवाइड की जाती है ताकि जो गरीब लोग हैं, जो पॉवर्टी लाइन के अंडर आते हैं, ऐसे लोगों को भी अच्छे से ज़िंदगी जीने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। इसके अलावा socialism से क्या होता है, डेमोक्रेसी आती है, मतलब कि डेमोक्रेसी को बढ़ावा मिलता है, ठीक है, क्योंकि socialism में डेमोक्रेटिकली इलेक्ट होकर ही व्यक्ति सरकार बनाता है, जिससे जो लोग होते हैं उनकी समस्याएं भी ज़्यादा आसानी से दूर होती हैं, ठीक है। इसमें जो गवर्नमेंट है वो अकाउंटेबल होती है, लोगों के प्रति जवाबदेह होती है, ठीक है। इसके अलावा socialism जो है वो इंटरनेशनल सॉलिडारिटी यानी कि अंतर्राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देता है। एंड लास्ट पॉइंट हो जाएगा कि जो socialism होता है ये गवर्नमेंट को क्या करता है, गवर्नमेंट की मदद करता है इन्वायरमेंट को बचाने में। Socialism इको फ्रेंडली होता है क्योंकि इसमें इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने पर भी ध्यान दिया जाता है। आप भी अगर एनालाइज करेंगे तो जो कैपिटलिस्ट कंट्रीज़ है वहाँ का एनवायरनमेंट ज़्यादा बेकार है in comparison to socialist countries के, ठीक है। तो ये इको फ्रेंडली होता है socialism. इसमें जो रिन्यूएबल एनर्जी है इस पर ज़्यादा इन्वेस्ट किया जाता है प्लानट को सेफ गार्ड करने के लिए। तो अगर आपको टॉपिक अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Thank you very much.